AMH एक ऐसा टेस्ट है जो हम कभी भी जाते हैं किसी IVF सेंटर में या काइनकोलजिस्ट के पास यह समस्या लेके कि हमारे बच्चे नहीं हो दे तो ज्यादा तर आजकल यह टेस्ट एडवाइस किया जाता है कि हम AMH को करवा लें AMH एक ब्लैक टेस्ट है जो महिन्य के किसी भी दित में करवाए जा सकता है और इसके लिए खाली बेट होने की भी आवश्यक्ता नहीं AMH हमें बताता है कि हमारे अंदों की क्वालिटी और उसकी शम्ता के हुए मैं डॉक्टर मॉनिका सच्देवा आज आपको पताऊंगी कि जब AMH हाई होता है उसका मतलब क्या होता है अर्थाथ जब AMH बढ़ा हुआ होता है तो उसका थाथ पर रेक्या होता है और उसके लिए हमें क्या करना चाहिए कई बार हम रिपोर्ट्स में देखते हैं कि हमाया AMH 10 के उपर है 11 है 15 है और हम खबरा जाते हैं कि यह तो काफी ज़्यादा है हां मिलकुल यह चिंता जनक बात है AMH जादा 6 से जादा अगर उपता है तो वो PCOD की तरफ on point करता है PCOD का मतलब हमारे अंडों में बहुत जादा अंडे हैं और कई बार वोई एक अंडा बढ़ा नहीं हो पारा और हमें टाइम पे मैंसेस नहीं आ पार है हम सबको पता है दोस्तों कि अंडा बढ़ता है उपता है तभी pregnancy की संभावना होगी तो अगर हमारे अंडा ही नहीं बढ़ा आई पे मैंसेस ही नहीं आ रहे तो pregnancy कैसे आई अब AMH अगर जाता है तो हमें definitely अपने IVF consultant के पास जाना ही होका वो आपकी और चीजों को चेक करें कि ड्यूब्स कैसी है husband का count कैसा है और फिर आपके पच्चे होने के process का इलाज शुर्ण है ए में जादा होने का बिल्कुल भी यह मतलब नहीं है कि आपको पक्की दोह से IVF या टेस्टिंगे भी करवाना है अगर आपका सूज मूर से और प्रॉपर दवायों से कई बार इं दवायों की मदद से और आईवाई से भी आप मावन सकते हैं कई बार जब यह process काम नहीं करता दवायी दी और खुब साए रंडे बन कर तो हमें पेशिंट को यह बोलना पड़ता है यह आपको IVF या टेस्टिंगे ज़र्ण पड़ेगी अब एक डॉक्टर के point of view से AMS अलाके दो चीज़े हैं पहली चीज़ तो हो सकता है injection कम दोस दें और कोई अंडा ना बने ऐसा भी हो सकता है कि injection हाई डोस पर दें और खूब साए अंडे बन जाए और प्रेशन्ट को हाईपर स्टिंगलेशन का side effect होने की सम्झाब आईसा भी हो सकता है जैसे कि हमाएं खा प्रेशन्टी नहीं दोती है एक छोटा सा टिप देती हूं अगर एमच हमारा बना हुआ है और साथी साथ हमें अच्छा खासा मुटापा है तो हमें सबसे पहले अपने वजन को कंट्रोर में आता है क्योंकि अगर वजन कंट्रोर में आ गया तो एमच जादा हो जाए तो प्रेशन्टी इलाज का रिस्पांस बहुत अच्छा बहता है और अगर हमारा एमच जादा है बजन बहुत कम है जिससे हम मेडिकल भाशा में कहते हैं लीन PCOD है उन महिलाओं में भी फोड़ा सा टफ हो जाता है उसमें भी हमें बहुत सूल्दूर से काम करना पड़ता है ए एमच जादा है प्रेशन्टी आगई ऐसी महिलाओं को डाइवर्टीस प्रेशन्टी में होने के संभावना बहुत होती है इसलिए खाने पीने का टोटल कंट्रोल होना बहुत ज़र्णी है प्रेशन्टी के दौरान भी और साथी साथ शुगर का टाइमली चेकप भी बहु कि यहां से जो आप टेखों मैसेज लेके जाएंगे वह यही है कि एमच ज्यादा हो तो भी ज़रूरी नहीं है कि आपको आइडियास के लिए जाना पड़े आप दवायों द्वाया प्रेटनेंट हो सकते हो एमच ज्यादा है तो आपको अपनी बेट पर ध्यान देना है आ को भी एक गो नहीं हाएंगे नहीं है नहीं का चस्ते है